जावा में relational operators के spoken tutorial में आपका स्वागत है। इस tutorial में हम निम्ना लिखित के बारे में सीखेंगे Boolean data type, relational operators और relational operators का प्रयोग करके data की तुलना कैसे करते हैं। इस tutorial के लिए हम प्रयोग करेंगे Ubuntu 11.10, JDK 1.6 और Eclipse 3.7। इस tutorial का अध्योयन करने के लिए आपको Java में data type का ज्यान होना चाहिए। यदि ऐसा नहीं है, तो उचे tutorial के लिए कृपिया हमारी निम्ना वेबसाइट पर जाएं। relational operators, conditions की जाच करने के लिए प्रयोग किये जाते हैं। उनका output Boolean data type का एक variable है। एक Boolean data type का आकार 1 bit होता है। इसमें केवल दो value store होती हैं, true या false। जब condition true होती है, तो output में true प्राप्त होता है। यदि condition true नहीं होती है, तो output false होता है। यहां उपलब्द relational operators की एक सूची दी गई है। greater than, less than, equal to, greater than or equal to, less than or equal to, not equal to। हम उन सभी का विस्तार पूर्वक अध्ययन करेंगे। Eclipse पर जाएं। यहां हमारे पास 6 code के लिए आवश्यक Eclipse IDE और skeleton है। मैंने Boolean Demo नामक एक class बनाया है और इसे main method में शामिल कर दिया है। अब कुछ expressions चोड़ते हैं। टाइप करें Boolean B Keyword Boolean variable B के data type को Boolean के रूप में गोशित करता है। हम B में हमारी condition के परिणाम को store करेंगे। हम एक variable weight परिभाशित करेंगे और उस variable का प्रयोग करने के लिए एक condition की जाज करेंगे int weight equal to 45 हम जाज करेंगे कि weight की value 40 से अधिक है या नहीं B equal to weight greater than 40 यह कथन कहता है कि जाज करें कि variable की value 40 से अधिक है या नहीं और परिणाम को B में store करते हैं। अब B की value को print करते हैं। system.out.printlnb save और run करें। जैसा कि हम देख सकते हैं, output true प्राप्त होता है। अब देखते हैं कि क्या होता है यदि value 40 से कम होती है। weight को बदल कर 30 करें। save और run करें। हम देख सकते हैं कि output में आशानुरूप false प्राप्त होता है। इस प्रकार greater than चिन्न का उप्योग यह जांच करने के लिए किया जाता है कि एक value दूसरी से बड़ी है या नहीं। उसी प्रकार less than चिन्न का उप्योग यह जांच करने के लिए किया जाता है कि एक value दूसरी से छोटी है या नहीं। जैसा कि हम देख सकते हैं आउटपुट आशानुरूप true प्राप्त होता है वेट की value को बदल कर 45 करते हैं और आउटपुट को देखते हैं। सेव और रन करें। हम देखते हैं कि हमें false प्राप्त होता है क्यों की condition वेट 40 से कम true नहीं है। अब देखते हैं कि कैसे जाज करते हैं कि एक value दूसरे के बराबर है या नहीं। ऐसा करने के लिए हम दो equal to चिन्नों का प्रयोग करते हैं। less than चिन्न को double equal to से बदलें। save और run करें। जैसा कि हम देख सकते हैं, output false है क्योंकि वेट की value 40 के बराबर नहीं है। अब वेट को बदल कर 40 करते हैं और output देखते हैं। save और run करें। जैसा कि हम देख सकते हैं कि output true है। इस प्रकार double equal का प्रयोग समानता की जांच करने के लिए किया जाता है। क्रिपिया सावधान रहें क्योंकि प्रायर लोग समानता की जांच करने के लिए single equal to चिन्न का प्रयोग करते हैं। और यह अनावश्यक गलतिया पैदा करता है। इसके बाद हम देखेंगे कि less than और equal to के लिए कैसे जाज करेंगे। ऐसा करने के लिए हम एक less than चिन्न के बाद एक equal to चिन्न का प्रयोग करेंगे। अपेक्षा के अनुरूप output true है। अब यदि less than check क्रियानवित होता है तो यह देखने के लिए weight की value को बदलें। 40 से बदल कर 30 करें। save और run करें। हम देखते हैं कि हाला की weight 40 के बराबर नहीं है फिर भी हमें output में false प्राप्त होता है क्योंकि यह 40 से कम है। अब देखते हैं कि क्या होता है यदि weight की value 40 से अधिक हो, weight को हम 50 मान लेते हैं, save करें और run करें। जैसा कि हम देख सकते हैं, output false है क्योंकि weight की value 40 के बराबर नहीं है और यह भी 40 से कम नहीं है। इसी प्रकार हम greater than equal to की जांच करने के लिए हम एक greater than चिनन के बाद equal to चिनन का प्रयोग करते हैं, इसका अभ्यास करते हैं। less than equal to को greater than equal to से बदलें। save और run करें। जैसा कि हम देख सकते हैं, output true है क्योंकि weight 40 से अधिक है। weight को बदल कर 40 से कम की value ले। weight की value को बदल कर 40 से कम करते हैं, 30 मान लेते हैं। save और run करें। हमें false प्राप्त होता हैं क्योंकि weight की value 40 से अधिक नहीं है और 40 के बराबर भी नहीं है। फिर हम देखेंगे की not equal to के लिए जाच कैसे करेंगे। यह एक exclamation mark के बाद एक equal to चिन्न का प्रयोग करके किया जाता है। greater than को exclamation mark से बदले। अत्र यह कथनजाज करता हैं कि weight की value 40 के बराबर नहीं है और परिणाम को भी में store किया जाता है। save और run करें। जैसा कि हम देख सकते हैं कि output true है क्योंकि weight की value 40 के बराबर नहीं है। weight को बदल कर 40 करते हैं और output देखते हैं। 30 को बदल कर 40 करते हैं। save और run करें। हमें false प्राप्त होता है क्योंकि weight के 40 के बराबर नहीं होने की condition false है। not equal to condition को equal to condition के willom के रूप में माना जा सकता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम Java में data की तुलना करने के लिए विबिन्न relational operators का प्रयोग करते हैं। हम इस tutorial की समाप्ती पर पहुँच गए हैं। इस tutorial में हमने सीखा Boolean data type के बारे में relational operators और दो मानों की तुलना करने के लिए relational operators का प्रयोग कैसे करें। इस tutorial के लिए एक नियत कार्य के रूप में पता लगाएं कि दिखाए गए दो व्यंजक बराबर हैं। Spoken Tutorial Project के बारे में अधिक जानने के लिए निमना लिंक पर उपलब्द वीडियो देखें। यह Spoken Tutorial Project को सारान्शित करता है। यदि आपके पास अच्छा bandwidth नहीं है तो आप इसे डाउनलोड करके भी देख सकते हैं। Spoken Tutorial Project Team Spoken Tutorials का उपयोग करके कार्याशनलाय भी चलाती हैं। Online Test Pass करने वालों को प्रमानपत्र भी देते हैं। अधिक जानकारी के लिए कृपिया Contact at the rate spoken-tutorial.org पर लिखे। Spoken Tutorial Project, Talk to a Teacher Project का हिस्सा है। यह भारत सरकार के MHRD के ICT के माध्यम से राष्ट्य साक्षरता मिशन द्वारा समर्तित है। इस मिशन पर अधिक जानकारी spoken-tutorial.org slash nmeict-intro पर उपलब्द है। यह script प्रभाकर द्वारा अनुवादित है। मैं यह श्वोराव आपसे विदा लेता हूँ। धन्यवाद।